अब ये दो कैचल लाचकल में हूँ आपका फेवरिट यूटीबर क्याल चाल सुस्त्रेकाल मैं हून यॉन मैं CWL चालो हो चुकिया और हमारी CWL के अंदर दो क्लैंस ऐसे हैं जो हमारी पूरी CWL चौपट कर सकते हैं ये वाली CWL हमारी लिए बहुत इंपोर्टेंट है और बहुत खतरना हो चुकी है सिर्फ ये दो क्लैंस की वज़े से आव बाई चलते हैं CWL के अंदर और हाँ चल पर पहली बार आए हो तो ठोको सब्सक्राइब बटन इस CWL की पहली मेंच हमारी इंदर डार्क टीम के साथ लग चुकी है उन्होंने अल्रेडी 14 अटाक में 33 मार दिये है और हम लोग तो रैंक वन पर है लेकिन नीचे से रैंक वन पर हम लोग को रैंक वन पर जाना है एक्चुल में तो फिलाल दोस्तों सबसे पहले हम लोग हमारा अटाक करने वाले हैं नंबर नो के उप़र हम लोग हमारा अटाक से शुरुआत करेंगे आज के CWL की उसी के साथ देखेंगा बटी सिर डबल खतब होने के बाद हमारी रैंक क्या रहती है तो हमारी फिलाल आर्मी रहने वाली है यहाँ पर Queen Charge Root Riders वो भी Recall के साथ Simple Army है Triple निकालना है वाई ठीक है और ज्यादा ताम जहाम नहीं करना अपने को इस Army के अंदर बहुत Simple है Town Hall हम लोग Queen के साथ नहीं निकालेंगे Queen को अपने को बाजू से लेके जाना है ओके Town Hall पर नहीं जाए तो मेरा सब कुछ सही हो जाएगा चलो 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 क्वीन वेरी नाइस नीचे की सेड़ पर आ रही है गुड चलो भाई अच्छा खासा हम लोग ने यहाँ पर अपार्टमेंट खोल दिया Queen के लिए Queen अंदर जाके बहुत भयंकर वैल्यू निकाल के देगे हमको ओके इनवीबी आ जाएगा चलो भाई साइड आइम पर इनवी डाल दिया और दो सीखिंग एर माइन ट्रिगर हो गए ओके उपर की साइड पर भी क्लीन अप बना लेंगे हम लोग कि इंग डालेंगे रूट राइडर्स एपरेंटिस वॉर्डन बुद्धा ओके वाल चैम्पियन भी जाएगी चलो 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 जीजी वेरी नाइस है ओके अपने को अभी फ्रीज करना पड़ेगा टाउन होल को और टाउन होल की पीछे वो जो चीज़ ना जो खड़ी है कि उसको भी करना पड़ेगा बसीन करेंगे अबल पी चामा एट लाय यह क्या हो गया दोस्तो अच्छा यह है यहाँ पर रेज लगा देते हैं यहाँ पर एक चलो टाउन होलो फुली मिल जाए मिल गया ओके क्वीन को यहाँ पर उतारेंगे क्वीन को हम लोगों ने सही उठा लिया वरना सिंगल जान खा जाता हमारी क्वीन की भाई तूभी ऑनेस्ट किंग ने भाई यह कंपार्टमेंट की पूरी वैल्यू दो नहीं निकाली है पर ठीक ठाक वैल्यू निकालके दे दी अपने को खत्ता में दोस्तों यह बेस वक्त बचा हुआ अभी काफी पर इतने कम वक्त से कुछ नहीं होगा बहुत ज्यादा वक्त बचा के ट्रिपल मारना पड़ेगा क्योंकि भाई 45 45 पे बहुत हाई चांसे की आने वाले जो सीडवल के मैचे से 45 45 होए हमारे चलो बाई यह बहु पुरे क्लैन की फिर देखेंगे हम लोग रैंक क्या मिलती हम लोगों को डेव वन के एंड में फिलाल दो में छे स्टार हो चुग हमारे यहाँ पर जो नंबर एक पर क्लैन है इराक इन्होंने 15 में 38 मारे है उसके बाद नंबर दो पर 15 में 36 वियतनाम 12 में 34 मतलब दो यह क्लैने दस में 28 मार रखे इन्होंने मनलब इनके भी दो ही अटाइक्स फेल हुए है उसके बाद बाकी नीचे तो चलो उतने तगडी टीम्स नहीं है तो कॉंपेटिशन हमारा यह दो क्लैन्स के साथ होने वाला है वेंपार सिटी और वियतनाम नंबर वन आवाई हमारी साइड से जीटी एक सतनीश लाइव है जीटी एक सतनीश का अटाइक देखते तो तनीश भाई सब यहां पे कर रहे हैं ब्लिजार्ड लावा लून आर्मी क नाइस बिल जा बही मिलिया वेरी नाइस यह एक्स बोबी मिलिया वावा वावा तेरा परसेंट की वेल्यू निगा लिए भाई साब ने चलो अच्छी बात है काफी क्वीन को डिप्लॉय कर दिया है क्वीन के उपर भाई हीरो एक्विपमेंट बारा सोला कि एक्विए ट्रिपल ड्रैगों करता है हमारे क्लैन के अंदर लावा लून तनीश को पहली बार देख रहा हूं इस आर्मी के साथ अटाक करते हुए लेट सी क्या यह ट्रिपल होएगा स्केटर शॉट देखो इस बंदी के पास मैक्स लेवल का क्वीन के ओपर भाई फ्रोजन एरो लेवल बार अतना कारगर साबित होगा क्या देखते अभी पता चली न जाएगा वाल ब्रेकर को डिप्लॉय करा गया है वेरी नाइस किंग नि वैल्यू तो बड़ी अच्छी कासी निकाली है यहां पर तनीश ने बहुत ही अच्छी वैल्यू निकाली है क्विन के अबिलिटी चलो दबा दी नीचे की साइड पर लावा लू चालू कर दिया बुड्डे के साथ वेरी नाइस जॉब प्रीज स्पेल को डिप्लॉय कर द आइस नाइस अच्छी कि अरे यह उपर से एक और लावहन कहां से डाल दिया उसके पीछे बलून है इनी बंदे के बास डालने के लिए जलो कोई दिक्कत रही है एटलिस्ट वह वीजर टावर को डिस्ट्रेक्टेड रखा है वरना वीजर टावर का स्प्लैश डाइज होत लेकिन फिर भी बेस खतम नहीं हुआ है और खतम है वैसे तो यह बेस चलो अच्छी बाद है वाई तीन अटाइक में नौ स्टार हो जाते दोस्तों इसी के साथ ओफुली बार खतम होने के बाद स्कोर में रखो दिखे 15 में 45 तब जाके असली मज़ा आएगा तब जाके हम लोग यह जो दो टीम से ना वियतनाम और वेंपायर सिटी इन लोग को हरा पाएंगे हम लोग और रैंक वन कर पाएंगे चलो वेरी नाइस अटाइक भाई जी ट सातविक भाई साब यहां पर कर रहा है क्वीन चार्ज रूट राइडर के साथ अटाग लेकिन यहां पर रिकॉल नहीं है हमारी तरफ यह क्लासिक क्वीन चार्ज है ओके चलो बाई क्वीन को डिप्लॉय करा गया है टाउन हौल कंपार्टमेंट के पास और किंग को यहां पर इस कंपार्टमेंट के अंदर डाला गया है नीच वाले 3 o'clock कंपार्टमेंट में क्वीन के ओपर हिलर्स डिप्लॉय कर दी क्वीन यहां से टाउन हौल तो निकाल लेगी चलो किंग के अबिलिटी इस्तेमाल कर ली और वॉल ब्रेक भी सही दिया है जिससे की किंग के ल चलो फ्रिट्स पेल इस्तेमाल करके सही कर दिया उपर वाली साइड पे रूट राइडर्स बुढधा एपरेंटिस वॉर्डन रॉयल चैंपिएन पीचे से वीजर्स वेरी नाइस जॉब भाए सात्वीक क्वीन ने काफी अच्छा काम कर रहा है तीन सुपर वॉल ब्रेकर अभी बाद चुके है ओके उपर की साइड से देखो भाई ड्रिल मशीन दडडड़ वाली मशीन डिप्लॉय कर दी और वेरी नाइस वॉल ब्रेकर बाए सात्वीक दो वॉल ब्रेकर एक साथ डाले देखो दो सुपर वॉल ब्रेकर बुड़व की अबिलिटी इस्तमाल कर ली वॉल ब्रेक हो गए क्या बात है दोस्तो स्केटर शॉट ने मार दिया और दोनों के दोनों वॉल ब्रेकर उदरीच फूट गए स्केलिटन स्पेल यहाँ पर सही जगब डिप्लोई करा गया है यह जो कंपार्टमेंट है ना वैसे भी खतरना कंपार्टमेंट है तो स्केलिटन स्पेल डालके वहाँ पर बहुत अच्छा किया क्विन के पास ability है क्विन के विचे सारी hillers है क्विन के उपर वो अपना frozen arrow है तो सही काम कर रहा है वो भी निपढ़ या लग रहा है वक्त भी बहुत बचा हुआ है क्विन के पास ability royal champion के पास ability है very nice job by satvik मेरे को लग रहा है कि दोस्तो यह बहुत आराम से निपता दिया सात्वीक ने और यह उपर से drill machine फटी भी नहीं अभी तक क्या बात है वक्त भी काफी बच चुका है clean up के लिए कुछ troops बचा के भी रखे है royal champion के ability भाई साब दबा ही नहीं रहे यहाँ पर मेरे को नहीं लगता यह drill machine फटेगा आज कभी-कभी लोगों का flinger नहीं फटता किसी का कुछ और नहीं फटता और भाई साब का यहाँ पर drill machine नहीं फट रहा हमारा भी कभी-कभी नहीं फटता है चलो भाई साब कुछ बिना फ़ाड़े ही opponent का base फ़ाड़ दिया सात्वीक ने मज़ा आया दोस्तों इसी के साथ score देखो भाई हो जाता है चार अटाक के अंदर बारा स्टार अगले अटक हमारी साइड से के आर ओमकार भाई साब कूद चुके है मैदान में और जनाब कर रहे है यहाँ पर queen charge root rider वो भी यटी blimp के साथ है वेरी नाइस अभी अभी यह गया इतने सारे बलून्स ली यह टी blimp के अंदर यह थोड़ा पचा नहीं मेरे को अभी वाट यह क्या दा भाई कुछ बिलाई नहीं कंपार्डमेंट के अंदर भाई एक्सपेक्टेड वैल्यू थी कि स्केटर मिले और रिकशेट कैनन मिले वो दोनों चीज़े नहीं मिली नहीं रॉयल चैंपियन वा मिली क्या फाइदा हुआ भाई ब्लिंब डाल के वाई ब्लिंब वेस्टी हो गई यह किस आप से देखा जाए तो पर भाई उतना भी कुछ अटाक के अंदर दिक्कत नहीं आएगा जिस इस आप से अटाक शालू किया है मेरे इस आप से फो तो जाना चाहिए यह ट्रिपल देख मार दी क्विन यहां पर टाउन हॉल निकालने का काम कर रही है अबे किंग कहां जा रहा है भाई स्केटर में जाई हो ना अबे यार बकलवल इंचान क्या कर रहा है भाई यह खद्दी हो गई वाई किंग फस गया वाई वाल के ओपर स्टक हो चुका है उपर की साइड पर चालू कर दिया अपना अटाक रूट राइडर्स वाला गुद्धा एपरेंटिस वोर्डन सब कुछ डिप्लोई कर दिया रॉयल चैंपियन भी जा रही है आगे रॉयल चैंपियन के ओपर चलो अच्छा पेट इस्तेमाल कर रहा है लोमडी लेवल दसकी पुद्धे की अबिलिटी इस्तेमाल कर ली पर सारे के सारे रूट राइडर्स नहीं थे एक रूट राइडर बाहर की साइड पर चलो उतना ज्यादा फरत नहीं पड़ेगा सिंगल के लिए स्केलिटन और मॉनलिट के लिए बिल्कुल सही डिसिजन वग्त भागे जारा है याँ यहाँ पे कुइन सही जा रही है कुईन का तो कोई मसला है नहीं कुइन अमर हो गई यह अबी यह सिंगल डाउन होते ही कुईन अमर है क्योंकि ability बाच चुकी है queen के पस्ट अभे यार पागल अउरत गूम के जाना भाई क्या कर रही है हद कर रही है भाई हद actual में गूम के आराम से जा सकती है भाई पर नहीं जाना इसको हदी हो गई यार सबसे पहला update जो सूपर सेल को लाना चाहिए queen का दिमाग उसके गुटने से निकाल गए सर में डालना चाहिए अवे यार सीन हो या दोस्तों यहाँ पे तो देखो यार वही compartment बचा है जो compartment मिला नहीं भाई साब ने ब्लिंब डाली नहीं मिला king डाला नहीं मिला queen को चाहरा था कि queen के साथ निकले compartment queen मर गई बताओ रॉल चैंपिन जिंदा है क्या यह अभी वी हो सकता है क्या ट्रिपल भाई लोमड़ी उसको इन्वीजिबल कर इन्वीजिबल जल्दी जल्दी एक कम एक कम एक मर गई होने से पहले यार पांच में 15 होने माला था बाई मूड़ कर दिया पिचाण में 96 परसंट हो जाएगा चार में फोटी पांच में फोटीम 15 नहीं हो पाया बाई येलो बाई स्कोर हो गिया पांच में 14 स्कार आज ओ भाई साब छटवे अटाक के लिए चलते हैं छटवे अटाक अजमाल बाई साब आचुके अटाक के लिए आर्मी देखो बाई इस आर्मी के साथ तो बाई जल्द से जल्द यह बेस निपड़ जाना चाहिए लेकिन यार इस आर्मी के अंदर भाई साम यहां-र रे- यार आजमल भाई चलो सँही है सयह सब्सक्राइब को इक ही मेरे को डिखें मेरे ऊच्छी बात है क्योंकि यार दो पेका कितना पचास और ग्यारा विजर्ड नब्बे 94 नाइंटीफोर आउजिंग स्पेस तो इनको इदर इच मिल गया फ्री में 94 आउजिंग स्पेस के टुप्स और सीसी फट भी गई है सीसी के अंदर से निकल चुके है यह टीज और पूरी आर्मी देखो क में कईसे पूश हो रही है बुड़े के साथ किंग क्वीन आर्सी इन रोस के अबिलिटी पांच फ्रीज स्पेल जनाब इतना फ्रीज लेकर क्या करोगे बाई साथ दना दन फ्रीज स्पेल डिपलोई करे जारे बाई साथ सिंगल ने पकड़ ली आर्सी को चलो निकल गया सिंगल वेरी नाइस वेरी नाइस फ्रीज अभी भी दो फ्रीज है आर्सी और क्वीन दोने के पास अबिलिटी है भाई साब टाउन हॉल की पीछे यार इन्वी स्प चलो रॉयल चैंपियन वा की पास अबिलिटी वची है क्वीन के अबिलिटी में टाउन हॉल मिल जाएगा अबिलिटी दबादो दबादो नहीं दबारे भाई साब अच्छा जी हॉग पपेट इस्तमाल करा है जनाब ने मज़ा आया देखके काफी अच्छी चीज है भाई कितना मज़ा आता दोस्तो सारे 555 में 15 और यह 6 में 18 हो जाते पर अभी 6 में 17 हो जाएंगे सिर्फ हमारे यार ऐसे ही छोटी छोटी गलती होगी वाई जैसे भाई पूरा मतलब CWL खराब होता है एक अटाक की हो जैसे भाई पर चलो कोई मसला नहीं है यह मार दिया अजमाल भाई साब ने यहां पर रिपल चलो वेरी नाइस अटाइक भाई अजमल कि इसी की साथ स्कोर देख लो भाई छे में 17 हो गया आजाओ दोस्तों अगेन हमारी साइड से GTX तनिश 2 दूसरे वाई साब दूसरा अकाउंट है उनका उससे अटाक कर रहे है आओ देखते हैं तो भाई बजगा क्या बजगा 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 वाई यह नर्फ हो चुक गया सुपर आर्चर अरे बावरे नर्फ होने के बावजूद 39% के वेल्यों बताओ नर्फ हो गया बाउम टावर के सामने ब्लिंप खोली है पर बाउम टावर पे नहीं खोला यह सही किया और उसके बाद आइस गोलू डालके यह अपने रूट राइडर किंग क्वीन बुड़े के ओपर रेज हिलर किदर है हिलर है अरे यार 18 सुपर बार्बिरियंस का है इस नाइस पनल के लिए जिसे की आर्मी कोर में पूछ हो है टाउन हौल की तरफ और भाई आर्मी गायप सी हो गई है क्या एबिलिटी इस तो बचा के रखिए तनीश ने यहां पर सबकी हुड़े की अबिलिटी मार दी चलो सही टाइम पर किंग के पास भी अबिलिटी है अपना अच्छा काम कर रही है रॉयल चेंपियन भी अपना अच्छा काम कर रही है अच्छा का पाईजन का इफेक्ट खतम हो चुका यह काफी अच्छी बात हो गई ग्ट एक स्फनीश टू क्या ट्रिपल मार पाएगा इस बेस को बस क्वीं के बस ईबिलिटी है कोर में डामेज हो रहा है रोयल चेंपियन और कुइन दोने अच्छा अबनीटी है यह क्वीन के अबिलिटी जनाब ने दबा दी एक हिट में डाउन एख हिट में यह वाई दो हेरो जिन्दा बच चुके सुपर बार्बिरियंस भी है पक्त भी ठीक ठाक बचा उतना ज्यादा में नहीं बचा चलो मार दिये ट्रिपल इसी के साथ भाई आठ में 21 में और आठ में बीशनी सोरी आठ इक इक टमें शोया साथ ट्रिकर के 20 साथ में 20 होगा चलो हो सब टैय्यप ऐस दे तो सब्सक्राइब कर रहे हैं देख लूख देखनेशार सुच्राइब करा रहा है और सब्सक्राइब और यह जल रहा है वही तीन तीन इलर के साथ कुईन चार्ज इंको टाउन हॉल निगालने के लिए डाला गिया है जहां तक समझ आ रहा है और कुईन गलत ना चली जाए यही सही रहेगा चलो कुईन बार की साड़ पर आ रहे हैं अंदर की साड़ पर हिलर्स डिपलॉय हो किंग अबे यार किंग वा चलो निकाल दिया टाउनल का वेरी नाइस जॉब ओके कुईन सही गाम कर दिये रूट राइडर्स को डिपलॉय कर दिया एपरेंटिस वॉर्डन बुड़ा रॉयल चेंपियन पीचे से वीजर्ड ड्रिल मशीन को भी डिपलॉय कर दिया गिया है वेरी नाइस जॉब ओके टीन हिलर वाला कुईन चार्च कैसे क्या करें यहां पर देखते हैं भाई कुईन घुम के कहां जा रही है अरे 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 इस चैनल के अंदर जा चुकी है जो की बहुत अच्छी चीज होई है देखो ना कुईन के साथ कितनी वैल्यू मिलेगी इस चैनल के अंदर से पुड़े की एबिलिटी इस्तेमाल करेंगे या नहीं करेंगे उपर बार्बिरेंस भी काफी अच्छा काम कर रहे हैं यहां पर, क्लीन अपका, क्यूल के अबिलिटी है, अबिलिटी जा सकती है, क्यूंकि डैमेज बढ़ रहा है क्यूल की ओपर, रॉयल चैंपियन भी सही काम कर रही है, पर उसको लगातार, invisible करने का काम कर रहा है spirit fox यह काफी अच्छी चीज़ है चलो queen के ability finally अच्छी कासी value मिल गई royal champion ने भी निकाल दिया काफी अच्छा कासा value खता मैं दोस्तों यह base इसी के साथ अब मैं बोल पाऊंगा 8 trick 24 पर एक attack fail तो 8 trick सेविस होगी है हमारे साथ ठीक है एक attack एक star कम आ गया एक spell swag के साथ यह भाई नहीं यहाँ पर टोटल हमारे clan के score को पहुंचा दिया है आठ attacks के अंदर 23 stars के उपर यह लो भाई साथ अब देखते भाई result क्या होता है day one का one year later day one का result हो जाता है दोस्तों 15 attacks के अंदर 39 star और स्टिल वियतनम नंबर one हमसे उपर और हमारे नीचे vampire से टी मतलब दोनों के स्टार से में यही तीन के बीच में फाइट होने वाली cwl के अंदर और बाकी के जो बीच वाले अटाक से वह एजास भाई के चैनल पर देखनों के मिलेगे तो बास आज के लिए अगली वीडियो में तब तक के लिए पाइज पाइज पाइज